हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे useQuery hook in our TanStack Query. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज फाइनली मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप एपीआई के डेटा को फेच कर सकते हो with the help of TanStack Query और योर React Query. बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। सो गाइस, कल की वीडियो में हमने ये देखा था कि React में हम कैसे कोई भी एपीआई के डेटा को फेच कर सकते हैं, राइट। तो आ, मैं अगर आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ तो ये मैंने आपको बताया कि कैसे आप डेटा फेच कर सकते हो एंड जहाँ हमें use state hook, use effect hook and इतना सब कुछ हमें लगा था डेटा को फेच करने के लिए, राइट। तो आज सेम यही पीस ऑफ कोड को आप React Query की मदद से कैसे फेच कर सकते हो वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि React Query लाइब्रेरी बनाया ही इसलिए गया है ताकि ये जो data fetching वाला जो कॉन्सेप्ट है या जो कोड है उसको वो सिंप्लीफाई कर सके, ठीक है। तो React Query कोई भी पूछे तो आप बोल दो हाँ data fetching के लिए वो आप यूज़ कर सकते हो। तो देखो ये कल का वीडियो था, अब इसको मैं कैसे सॉर्ट करता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। तो सबसे पहले तो इसी को ही कॉपी कर लेता हूँ <laughs> यहाँ पे मैं आ, इस जगह पे मैं चलो पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, ऑलराइट। सो सबसे पहले तो फेच ओल्ड के बदले we have a fetch and then R Q, ठीक है, बाकी चलो ठीक है। अब देखो सबसे पहली बात, मुझे यूज स्टेट नहीं लगेगा, ना मुझे लोडिंग लगेगी, ना मुझे एरर। तो सबसे पहले अब इसको एलिमिनेट कर दो, इस चीज़ से मुझे छुटकारा मिल गया, ठीक है। यूज स्टेट यहाँ से आप हटाइए, पहला एडवांटेज। दूसरा, यहाँ पे ऑब्वियसली एक फंक्शन है जो मुझे कॉल करना है, you know, and ये आपको मालूम है कि React में कोई भी फंक्शन को आप डायरेक्टली कॉल नहीं कर सकते। एंड अगर द मोमेंट आप पेज को ओपन कर रहे हो या लोड कर रहे हो एंड चाहते हो कि फंक्शन कॉल हो जाए, तो हम यूज इफेक्ट की मदद लेते हैं एंड डिपेंडेंसी एरे को हम एम्प्टी कर देते हैं। तो अब हमें इसकी भी नीड नहीं है, लेकिन लेकिन इसको फिलहाल के लिए मैं एज इट इज़ रखूँगा। एंड ये सारा कोड तो मुझे लगेगा, चलो इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, ये तो मुझे लगने वाला है, लेकिन इसको भी हम और सिंप्लीफाइड करेंगे। कैसे, मैं यहाँ पे आता हूँ। तो डेटा को फेच करने के लिए in TanStack Query we have one hook जिसका नाम है useQuery hook, this is it, ठीक है। अब ध्यान से देखो क्या है ये useQuery, एक यूज क्वेरीज भी है, वो नहीं करना है हमें, useQuery hook को यूज करना है। एंड इसका काम है to fetch the data from this server और फ्रॉम योर एपीआई, ठीक है, जो कि सर्वर में ही है बेसिकली। तो अब ये जो useQuery hook है, it accept two minimum argument. हालांकि आप बहुत ज़्यादा दे सकते हो, बट ये दो चीज़ है जो लाइक मोस्टली देना ज़रूरी है, जिसमें से सबसे पहले आपका आता है क्वेरी योर की, क्वेरी की, ठीक है, एंड ये एक ऑब्जेक्ट की फॉर्म में होता है। अब क्वेरी की को आप इस तरीके से समझना कि क्वेरी की में जो भी डेटा आप पास करोगे यूनिक, एंड वो डेटा जब भी चेंज होगा आपका ये जो कंपोनेंट है वो रेंडर हो जाएगा। अब इस तरीके से इसको समझिए। फिलहाल हमारे केस में एक एरे मैं बनाता हूँ एंड उस पर मैं ये पोस्ट करके रख देता हूँ, ठीक है। फिलहाल It doesn't matter कि ये कहाँ है, कहाँ से मुझे मिला ये पोस्ट, ठीक है, कोई लेना देना नहीं, बट अभी के लिए हमें इतना तो मालूम है कि मैं जो पोस्ट है उसको fetch कर रहा हूँ, तो मैंने बस पोस्ट लिख दिया, सिंपल, ठीक है। इतना भी आप ध्यान में रखिए क्वेरी की फिलहाल अभी के लिए। अब एक कॉमा आप दे दीजिए क्योंकि ऑब्जेक्ट क्रिएट करो एंड मुझे एक और ऑब्जेक्ट बनाना है, and that is we need to pass a query function. अब इस क्वेरी फंक्शन में आप क्या डेटा पास, आई मीन कौन से फंक्शन को पास करना चाहोगे? ऑब्वियसली यूज इफेक्ट की मदद से ये जो मैंने फंक्शन पास की थी इसको मैं कॉपी करूंगा एंड यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। सेमी कॉलम की नीड नहीं है because we are using object. तो ये गाइस देखो कहीं ना कहीं ये आप समझ लो कि ये आपका ना यूज स्टेट का काम कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप कहीं ना कहीं इसको आप समझ लो एंड इसको आप यूज इफेक्ट का समझ लो कि यूज इफेक्ट में जो आपको यूज करके फंक्शन कॉल करना पड़ता था, यहाँ पे डायरेक्टली useQuery के अंदर अगर आप कॉल करते तो हो गया कॉल वो बस, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ ये बताना चाहूँगा, ये जो मैंने आपको यूज स्टेट समझो, इसको यूज इफेक्ट समझो, ये जो मैं बोल रहा हूँ ये कहीं पे भी लिखा नहीं, ये तो जस्ट आपके मन में रट जाए या आपको याद रहे। अच्छा पहले हम यूज इफेक्ट में फंक्शन करते थे तो अब यहाँ पे करना है। एक यूज स्टेट में एक अपना एक स्टेट वेरिएबल होता था तो कहीं ना कहीं मैं यहाँ पे कर रहा, क्योंकि यूज स्टेट में भी द मोमेंट वो डेटा चेंज होता तो वो हमारा कंपोनेंट रेंडर होता था, तो यहाँ पे वो काम फिलहाल ये कर रहा है, ठीक है। तो मैंने जस्ट आपके रेफरेंस के लिए, ये एक्चुअल में ऐसा कुछ भी नहीं है, जस्ट ये याद रहे आपको, है ना। ना हो ये जो useQuery है ये ना हमें बहुत सारी चीज़ें रिटर्न करती है, जिसमें से एक है, आ, मैं आपको बताता हूँ, डायरेक्टली मैं डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ एंड अगर आप यहाँ पे आओगे तो आ, इतने सारी चीज़ें देखो ये हमें रिटर्न कर रहा है, बहुत सारी चीज़ें ये हमें रिटर्न कर रहा है, जिसमें से एक आपका डेटा होता है, ठीक है। डेटा मतलब क्या कि डायरेक्टली वो डेटा जो हमें मिल रहा है, समझ रहे हो, तो हो गया काम। तो जब भी आप इस फंक्शन को कॉल करोगे get post data, so here we have this get post data, ये फंक्शन मैंने कॉल की एंड यहाँ पे आप देखो ना ये जो सेट पोस्ट आपको जो दिखाई दे रहा है ना ये इस तरीके से, अब यहाँ पे मुझे इसको करने की भी नीड नहीं है, ठीक है। ये मैं हटा रहा हूँ, मैं बोलता हूँ ठीक है भाई अगर मेरा ये रेस्पॉन्स डॉट स्टेटस सही है तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, रेस्पॉन्स डॉट डेटा रिटर्न कर देना। तो हो गया ना कितना ईजी, लाइक कहीं पे भी हमें स्टेट वेरिएबल की नीड ही नहीं है। एंड जब भी आप अगर आप useQuery का मदद ले रहे हो तो आपको कोई भी स्टेट वेरिएबल बनाने की नीड नहीं है, डायरेक्टली सब कुछ ये डेटा के अंदर सारा डेटा आ चुका है, it just आपको डेटा रिटर्न करना आना जरूरी है, बस खत्म, ठीक है। इसको मैं हटाता हूँ, इसको भी मैं हटा रहा हूँ। तो अब आप देख सकते हो गाइस आपका ये कोड कितना नीट एंड क्लीन हो गया, सिंपल सा, ठीक है। इतना चलो मेरा काम हो गया। अब मैं क्या करूँगा, ये जो डेटा है आ, इसको मैं कॉपी करूँगा एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, खत्म, मेरा काम हो गया। तो इतने तो करना था, एक तो ये आपका यूज इफेक्ट भी बच गया, आपका वो स्टेट वेरिएबल बच गई एंड बस आपने इस तरीके से उसको सॉर्ट कर दिया। अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ इस जगह पे एक बार रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ तो कुछ नहीं मिलेगा, बट हाँ फेच आर क्यू में जाऊँगा, fetch old fetch R Q, नेटवर्क में मुझे डेटा तो आ रहा by the way, I am getting a data by the way guys, आप देख सकते हो। इसको मैं हटाता हूँ, एक बार रिफ्रेश करता हूँ तो मुझे डेटा तो आता है। देखो डेटा तो हमें बराबर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसका मतलब है कि वहाँ तो सब कुछ सही है एंड ओवर here ये भी सब कुछ सही है। एंड आई थिंक गाइस ये जो पार्ट है ना यहाँ पे, okay okay this is it. तो आप जब भी क्वेरी फंक्शन में कोई भी फंक्शन पास कर रहे हो तब आपको ये जो पार्ट है you know parenthesis, इसकी कोई नीड नहीं है। जस्ट वो फंक्शन का नाम आप पास कर दीजिए, दैट्स इट, ठीक है, बस इतना ही। आगे अगर कुछ आर्गूमेंट पास करना रहा तो वो देखा जाएगा, वो सिंपल आप देन इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है, तब आप ये वाला फंडा अपना सकते हो। बट यहाँ पे भी सेम वही है, द मोमेंट आप डायरेक्टली कॉल करोगे वो फिर कॉल जाता रहेगा आई गेस, कुछ ऐसा फंडा हो। बट यहाँ पे आपको पैरेंथेसिस नहीं लगाना है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओ माय गॉड, सी यार this is it. So guys कैसा लगा आपको ये React query, let me know in the comment section. अभी तो चलो इतना कुछ ज़्यादा आपको इफेक्ट पता नहीं चला होगा, बट कहीं ना कहीं यूज इफेक्ट से छुटकारा, आपका यूज स्टेट हुक से छुटकारा तो हमें मिल ही गया है। ये तो चलो कल के वीडियो में भी था, आज के वीडियो में भी है। गेट पोस्ट डेटा हम इस तरीके से कर रहे हैं, ठीक है। इफ यू वांट हम इसको फर्दर डिस्ट्रक्चर कर सकते थे, मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखो इसको मैं कंप्लीटली यहाँ से हटा रहा हूँ, A P I dot J S X पे जाऊँगा, ये कोड को मैं यहाँ रख रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा, देखो ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ध्यान से देखना, रिटर्न जो मैं कर रहा था तो इसको मैं वेट करूँगा, मैं डायरेक्टली यहीं पर ही कर दे रहा हूँ। हाँ, इस फंक्शन को ही मैं एसिंक अवेट बना रहा हूँ, मैं यहाँ पे वेट करूँगा क्योंकि ऑब्वियसली डेटा मुझे मिलने वाला है। मैं बोलूँगा ठीक है भाई मुझे रेस्पॉन्स दे दे, एंड वंस मुझे रेस्पॉन्स आता है तो इसको मैं कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। दिस इज इट. इतना भी अगर मैं करता हूँ एंड इसको मैं हटाता हूँ तो भी मेरा काम हो जाएगा। फिलहाल हाँ मैंने ट्राई कैच ब्लॉक नहीं ऐड की है, बट मुझे नहीं लगता इतनी कोई ज़रूरत भी है इसके लिए। तो इतना अगर मैं करता हूँ एंड अगर यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड हाँ ऑब्वियसली इसकी फ़िलहाल मुझे कोई नीड नहीं है, बट हाँ ये जो पर्टिकुलर फंक्शन है कंट्रोल एस सेव करूँगा तो सजेशन तो मुझे नहीं आ रहा because now it's your fetch post. इसको कॉपी करूँगा मैं इस तरीके से, ठीक है। अब इसको कंट्रोल एस सेव करूँगा एंड मैं इंपोर्ट कर दूंगा। सो fetch पोस्ट जो मेरा ये है इसको मैंने इंपोर्ट की एंड यहाँ पे मैंने उसको इस तरीके से पास कर दी। तो अब आप देखो with the help of useQuery hook खत्म, बस इतना ही है, इतना ही करो आपका डेटा आपके सामने रेडी। तो ये आपका ओल्ड डेटा, ठीक है, फिलहाल तो ओल्ड डेटा आएगा ही नहीं, बट ये आपका न्यू डेटा इस तरीके से आपको आ गया। एंड ओल्ड डेटा क्यों नहीं आया बोलने से गाइस हमें टेंशन नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो तरीका था जिस तरीके से हम डेटा fetch करके पाने की कोशिश कर रहे थे वो अब चला गया। बट गाइस मैं ये आशा कर रहा हूँ कि एटलीस्ट आपको ये पता चल गया कि useQuery hook की मदद से अब आप कैसे डेटा फेच कर सकते हो। So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड कल का वीडियो जो होगा उसमें हम ये देखेंगे कि अब आप इसमें आप एरर हैंडलिंग, जो लोडिंग स्टेट है उन सबको आप कैसे टैकल कर सकते हो। एंड कल की वीडियो में भी बहुत मजा आएगा। एंड जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको लगेगा अरे हाँ यार ये तो और ईजी हो गया, ठीक है। तो कल की वीडियो में और मजा आएगा। बट हाँ आज इस वीडियो के लिए इतना ही। देखो डेटा फेच करने के लिए बस इतना ही करना, कुछ नहीं करना है, खत्म। आपका ये डेटा का पूरा डेटा यहाँ पे आ गया एंड कितनी ईजिली डेटा फेच भी हो गई। एल्स थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको दिखाया था कितना कुछ आपको ये करना पड़ा है यहाँ पे। यस मैं मानता हूँ इसको तो मैंने अभी उधर पहुँचा दिया है, बट स्टिल इतने सारी जो चीज़ें थी अब हमें उसकी कोई नीड नहीं है, ठीक है। So yeah this is it guys. आपको आज का वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. And then ये जो टेन स्टैक क्वेरी या जो React Query है आपको ये यूजफुल लगा या नहीं, क्योंकि कंपेरिजन तो आपके सामने है, ये आपको यूजफुल लगा या नहीं let me know in the comment section. Video पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, एंड React का जो प्लेलिस्ट है उसको चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। And our next target is seven lakh subscriber, so अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.